मुझे नहीं लगता है कि आप में से किसी ने भी ऐसा सोचा होगा कि कांग्रेस की ये हालत हो जाएगी। आप देखिए, पिछले दिनों जितने भी चुनाव हुए, जितने भी राज्यों में चुनाव हो रहे हैं, अधिकतर राज्यों में कांग्रेस को हार का सामना करना पड़ रहा है। और ये देखिए प्रक्रिया, जो भी नियम चल रहा है, ये लंबे समय से आप लोगों को देखने को मिल रहे होंगे। कांग्रेस के बड़े-बड़े नेता कांग्रेस छोड़कर जा रहे हैं और जहां तहां उनकी सरकार है भी, वहां भी आप देखिए कि वो अपने विधायकों को नहीं बचा पाती है और उनकी सरकार गिर जाती है। अभी हाल ही में आपने देखा है कि उत्तर प्रदेश में चुनाव हुआ और उत्तर प्रदेश में आप देखिए कांग्रेस की कितनी बुरी हालत हुई, आप सभी लोग जानते हैं। और कांग्रेस में सुधार को लेकर आप देखिए बहुत लंबे समय से बात उठती रही है। तरह-तरह के नेताओं ने आप देखिए कि इसमें बदलाव करने की बात की हुई है। लेकिन अभी हाल ही में आप कुछ दिनों से सुन रहे होंगे G-23 के बारे में। क्या है कि ये G-23 क्या है आखिर? कांग्रेस के भीतर ही आप देखिए कुछ नेताओं ने एक समूह बना बनाया हुआ है, इसमें 23 नेता शामिल हैं, 23 नेता शामिल हैं। और ये क्या कह रहे हैं कि जो कांग्रेस का नेतृत्व है इसमें परिवर्तन होना चाहिए और व्यापक स्तर पर संगठनात्मक बदलाव की मांग भी इनके द्वारा की जा रही है। तो आज हम लोग बात करेंगे कि आखिर इनका मांग क्या है और इन 23 में नेताओं में कौन-कौन नेता शामिल हैं। और कांग्रेस की, जैसे कि आप सभी जानते हैं, कांग्रेस की स्थापना बहुत पहले हो चुकी थी, आज़ादी के पहले आप जाइए 28 दिसंबर 1885 को हुई थी। और इसके पहले अध्यक्ष की बात करें तो वी सी बनर्जी थे, यानी कि आप देखें व्योमेश चंद्र बनर्जी इसके पहले अध्यक्ष थे। और आप देखिए कि एक लंबे समय से तो इसमें अध्यक्ष को पद को लेकर आप देख रहे हैं कभी कोई आ जाता है, कभी कोई आ जाता है। और अभी अगर आप कहें तो देखिए बीजेपी में एक तरह से अब रणनीति है और कांग्रेस में आप देखिए कि वो अपने परिवार को ही नहीं संभाल पा रहे हैं और इसका रिजल्ट कांग्रेस को तो भुगतान करना ही पड़ रहा है, साथ में देश की जनता को भी। मजबूत लोकतंत्र के लिए विपक्ष का होना जरूरी होता है। और अभी भी याद रखिए, अगर कांग्रेस की यही हालत रही और भी जो आपकी क्षेत्रीय पार्टियां हैं उनकी यही हालत रही, तो बीजेपी भारतीय जनता पार्टी को एक लंबे अरसे तक सत्ता से बाहर कोई नहीं कर सकता है। और आप देखिए कोई भी अगर गठबंधन बनता है तो बिना कांग्रेस के संभव भी नहीं है। माना जाता है कि 200 लोकसभा सीटें ऐसी हैं जहां कांग्रेस और बीजेपी के बीच डायरेक्ट फाइट होती है, वहां कोई क्षेत्रीय दल नहीं है।
तो आप देख रहे हैं कि इसलिए बीजेपी बिंदास है और वो अधिकतर चुनाव जीत भी जाती है, क्योंकि अधिकतर वोट आप देखिए कि बंटवारा हो जाता है और बीजेपी के पास अपना वोटर है, वो आप देखिए उससे निकाल ले जाती है। अब आप लोग कहेंगे कि पूरा विपक्ष मिलकर बीजेपी को हराना चाहता है, तो आपको बता दूं कि कांग्रेस के समय भी, इंदिरा के समय भी आप लोग जाइए, इंदिरा गांधी, राजीव गांधी, उस समय भी विपक्ष एक होकर कांग्रेस को हरा रहा था। तो देखिए, अगर किसी पार्टी को सत्ता से बाहर दिखाना होता है तो जो शुरुआत में आप देखिए जो विपक्ष होता है उसे एक होना पड़ता है। ये कोई नई बात नहीं होगी, इससे पहले कांग्रेस भी, बीजेपी भी इस तरह का काम कर चुकी है। आप देखिए सोनिया गांधी 2010 से 2017 तक आपकी कांग्रेस की अध्यक्ष थी। फिर आपने देखा होगा कि 2017 से 2019 तक राहुल गांधी रहे, लेकिन 2019 के जैसे ही लोकसभा चुनाव हुए और कांग्रेस की आप देखिए बहुत बुरी हार हुई, उसके बाद आप देखिए कि एक तरह से कार्यकारी अध्यक्ष सोनिया गांधी को बना दिया गया। तो एक लंबे समय से आप देखिए उसमें अध्यक्ष का चुनाव ही नहीं हो रहा है। और जी ट्वेंटी G23 नेताओं में आप देखिए ये नेता सभी शामिल हैं आपके। और इसमें अगर आप देखें तो 2014 के लोकसभा चुनाव में जाइए आप लोग, 2014 के लोकसभा चुनाव के बाद यदि एक दो राज्य को छोड़ दें तो पूरे देश में कांग्रेस अपना जनाधार खोती चली गई है। और कांग्रेस में नेतृत्व, शीर्ष नेतृत्व बदलाव को लेकर सुगबुगाहट तेज हुई तो राहुल गांधी ने कुछ समय के लिए पार्टी की कमान संभाली हुई थी। मगर 2019 के लोकसभा चुनाव हुए और इसमें बहुत बुरी तरह से हार मिली। आपने देखा होगा कि राहुल गांधी अमेठी की सीट हार चुके थे और कांग्रेस पद इन्होंने छोड़ दिया था और सोनिया गांधी को अंतरिम अध्यक्ष बन गई थी। इसके बाद कई और राज्यों में हुए विधानसभा चुनाव, इसमें भी कांग्रेस को करारी हार का सामना करना पड़ा। चुनाव में कांग्रेस के लगातार खराब प्रदर्शन से पार्टी के भीतर संगठनात्मक बदलाव की मांग तेज होने लगी। और इस बीच आप देखिए कांग्रेस के शीर्ष 23 नेताओं ने पिछले साल अगस्त के महीने में चिट्ठी लिखकर हंगामा खड़ा कर दिया और चिट्ठी लिखने वाले इन नेताओं को ग्रुप 23, ग्रुप 23 कहा गया। और ग्रुप 23 कहे जाने वाले नेताओं में आप देखें कि गुलाम नबी आजाद और कपिल सिब्बल जैसे धुरंधर नेता भी शामिल हैं। और इस चिट्ठी प्रकरण के बाद पार्टी नेतृत्व से चुभते सवाल पूछने बंद नहीं किए, वो लगातार पार्टी आला कमान के फैसले से नाखुश थे। और उसके बाद एक आप देखेंगे गांधी परिवार को चुनौती G-23 के नेताओं द्वारा लिखी गई चिट्ठी को कांग्रेस के कई नेताओं ने पार्टी नेतृत्व और खासकर राहुल गांधी परिवार को चुनौती दिए जाने के तौर पर लिया था। और कई नेताओं ने आप देखेंगे गुलाम नबी आजाद के खिलाफ कार्रवाई की मांग की थी। बिहार विधानसभा चुनाव में कांग्रेस के खराब प्रदर्शन के बाद आजाद और सिब्बल ने पार्टी की कार्यशैली की खुलकर आलोचना की थी।
और उन्होंने व्यापक बदलाव की मांग की थी। इसके बाद फिर से वे फिर से कांग्रेस के कई नेताओं के निशाने पर आ गए थे। और एक बात और बता दूं, वैसे तो आप सभी जानते हैं कि हमारे देश की कोई भी राजनीतिक पार्टी हो, एक ही दो नेता चलाते हैं उसे। आप बीजेपी को ले लीजिए, लेकिन क्या है कि एक दिखावा करने के लिए उन पार्टियों में लोकतंत्र रखते हैं बीजेपी में। आप देखिए, देखिए किसी परिवार के मेंबरों को आप देखिए उसका अध्यक्ष नहीं बनाया जाता है, किसी और को अध्यक्ष बना दिया जाता है और ऐसा मान लिया जाता है कि बहुत नीचे से उठकर आया हुआ है वो नेता और बीजेपी का अध्यक्ष बन गया है। लेकिन कांग्रेस में ऐसे ही माना जाता है कि अगर आपको कांग्रेस में रहना है तो गांधी परिवार की, जो गांधी परिवार कहे उसे मानना होगा। अगर ऐसा नहीं करते हैं आप लोग तो कांग्रेस में या तो आपको बड़ा पद नहीं मिल सकता है, या फिर आप देखिए कि आपके भविष्य का एक तरह से आप देखिए खतरा ही मंडराता रहेगा। और इसीलिए आप देखिए कि कई नेता पार्टी छोड़ चुके हैं। अगर आप लोग इस कांग्रेस 23 नेताओं में अगर आप देखें तो इसमें आप लोगों को गुलाम नबी आजाद देखने को मिलेंगे, कपिल सिब्बल देखने को मिलेंगे, शशि थरूर देखने को मिलेंगे, मनीष तिवारी, आनंद शर्मा, पीजे कुरियन, रेणुका चौधरी, मिलिंद देव, देवड़ा, मुकुल वासनिक, जितिन प्रसाद पूर्व केंद्रीय मंत्री, और ये आप देखिए कि हट चुके हैं, भूपेंद्र सिंह हुड्डा, राजेंद्र कौर भट्टल, एम वीरप्पा मोइली, पृथ्वीराज चौहान और अजय सिंह, राज बब्बर, अरविंद सिंह लाउली, कोल सिंह ठाकुर, अखिलेश प्रताप सिंह, कुलदीप शर्मा, योगानंद शास्त्री, संदीप दीक्षित, विवेक तनखा। ये आपके G-23 नेता हैं, यानी कि 23 नेताओं का ये समूह है। और ये आप देखिए इनसे कह, कहते हैं लोग, कई पत्रकारों ने पूछा कि आप क्यों नहीं एक पार्टी नहीं बना लेते हैं, तो इनका मानना है कि मुझे पार्टी नहीं बनानी, मैं कांग्रेस को सुधार करने की बात कर रहा हूं। इन सभी नेताओं का ऐसा ही मानना है कि कांग्रेस में आप देखिए परिवार, गांधी परिवार से अध्यक्ष पद किसी और व्यक्ति के पास जाए और व्यापक स्तर पर आप देखिए कांग्रेस में बदलाव किया जाए, उसमें चुनाव प्रक्रिया हो, दुनिया भर के अपने सुझाव देते रहते हैं। अब कितना मानती है नहीं मानती है ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। और आप देखिए क्षेत्रीय पार्टियां कांग्रेस से अच्छा प्रदर्शन कर रही हैं, तो मुझे लगता है कि अगर इन नेताओं की अगर कुछ सुझाव है तो congress party को मानना चाहिए। और मैं फिर से कह रहा हूं कि अगर देश में मजबूत लोकतंत्र चाहिए तो मजबूत विपक्ष का होना जरूरी है। आप सोचिए कि अगर विपक्ष मजबूत नहीं रहेगा तो फिर एक तरह से तानाशाही रवैया सरकारों का बन ही जाता है। आप लोग इंदिरा गांधी के समय चले जाइए, उस समय आप देखते हैं कि कोई विपक्ष नहीं था, तो इंदिरा गांधी ने बिना किसी की सलाह लिए राष्ट्रीय आपातकाल लगा दिया था। फिर आप देखिए 1977 में जब चुनाव हुए राष्ट्रीय आपातकाल के बाद, तो सभी नेताओं ने, जो विपक्ष के नेता थे, उन्होंने मिलकर चुनाव लड़ा। और आप देखिए उस चुनाव में इंदिरा गांधी अपनी सीट भी हार गई थी। कांग्रेस को वो भी बहुत बुरी तरह से हार का सामना करना पड़ा था और गैर एक तरह से कांग्रेसी सरकार का गठन हुआ था 1980 में, आपने देखा होगा। और आप देखिए उसके बाद इंदिरा गांधी इंदिरा गांधी को माफी मांगनी पड़ी थी देश भर से, और फिर उसके बाद उन्होंने चुनाव लड़ा, फिर वो प्रधानमंत्री बने। तो इसलिए विपक्ष हो तो मुद्दे भी उठाता रहता है, तानाशाही नहीं चल पाती है, समझ रहे हैं आप लोग। लेकिन फिलहाल अभी दूर दूर तक तो आप देख रहे हैं कि विपक्ष का क्या हाल है, आप सभी लोग भली भांति जानते हैं। खैर यही कहानी है G-23 नेताओं की, मुझे लगा आप लोगों को बता देना चाहिए। चलिए आप लोग एंजॉय करते रहिए, देश की राजनीति को भी देखते रहिए, जरूरी भी है देश की राजनीति किस दिशा में जा रही है, क्या दशा बना रही है, ठीक है।